जो भी बहत्तर विधायक और 12 MP ने समर्थन दिया है तो ज़ाहिर सी बात है ज़्वात्र विधायक हमारे हैं कासी विधान सवसीट है और ज़्वात्र विधायक हमें समर्थन करते हैं तो सरकार को नीटी वापस होना चाहिए वरना दोस्तों आप लोगों को ज्ञाखण में च तो चलिए पुछता इसके बारे विए यह क्या जोहार जितने भी दर्सक इस यूट्यूब चैनल को देख रहे हैं उन सबों को जोहार रहेगा और जो आपका सवाल है जबी कैसे का निर्मान होने के बारे में जो सवाल पूछ रहे हैं तो आपको पता है जहारखंड अलग ह आज 23 साल हो गए हैं लेकिन जार्खंड की दूर्दसा बहुत ही द्यानियस्तिती में यहां से 40-45 परशंट खनीच संपता केंदर सरकार को जाता है उसके बावजुद भी केंदर के द्वारा किसी भी परकार का कोई यहां के लोगों के लिए सोचा नहीं जाता है और जैसा कि को सब भी पता है कि जार्खंड के लोग काफी पिछडी अर्थिक द्रिश्टि कॉन से से भी सथासे विस से माना जाता था कि जारकंड के लोगों बिकास होगा लेकिन दुरभाय कि यहां को विकास होने के बजाए जो घृट याने जो में चोक करें लेकिन लोगों के बारे में भूल जाते हैं और यहां के लोगों के बारे में जरा सभी उन्हें चिंता नहीं रहती है कि हमें यहां के लोगों के बारे में क्या करना है शिर्फ अपनी तीजोरी भरने के चक्करम में रहते हैं ज्वार्खंट जदी देखा जाक मैं इस्तिमरें यहां वी श्थापन निती नहीं नहीं पुनर्वास निति नीहीं नियोजन निति नहीं अस्थानी निति किसी भी में निति का सही चाहरा नहीं किया रहा ऐघ Including सवाल उठता है कि हम लोगों ने बराबर बिजेपी गटवंदन रहे जमें गटवंदन रहे सब वों को बराबर मौका दिया लेकिन सब ने धोखा देने का काम किया इन सब बातों को देखते हुए और जेवी कैसे का निर्मान किया गया है ताकि यहां के सिपाही का करमचारी का भी नोक्री आता है तो 60% यहां के लोगों के लिए 40% अन्य राजों के लिए जबकि आप जदी अध्यान करेंगे यहां के नियोजी निती में असपस लिखा हुए कि 90% वहां के अस्थाने निवासी होंगे और दस पर रहे लेकिन यहां पे सरकार 40% ओपन फॉर और ला करके बाहरियों को आम अंतरन दी रही है अब जदी 40% बाहर के लोग आ जाएंगे तो बताइए जार्खन के लोग कहा जाएंगे तो यह कहीं ना कहीं जो दुर्भागे पुर्ण भी सह है और इसका जे एससे स्यों ने जार्खन बंद भी किया विधान सभा का घहरा भी हुआ मुख मंत्री आवास का घहरा हुआ लेकिन दुर्भागे उबलटा कारवाई चात्रों के उपर किया गया लाठी डंटों रबबड गेस के गोले आगे गए और परिनाम लास्ट में और भी पत्र समर्थन पत्र लेने का बात थ सब्सक्राइब करना चाहिए लेकिन अपने मनमाने तरीके से और भैकेंसी निकाले जा रही है आनन फानन में यूंकि चुना भी बहुत जल्द है तो नहीं भी दिखाना पड़ेगा कि हमने निती जो है कही न कहीं विल्कुल गलत है साठ चालिस की निती का विरोध करते हैं बैसे में कहना चाहेंगे कि जो भी 72 विधायक और 12 MP ने समर्थन दिया है तो चाहिर सी बात है जदी 72 विधायक हमें समर्थन करते हैं तो सरकार को निती वापस होना चाहिए वरना इन 72 विधायकों को विधान सवा से वाकॉट करना चाहिए कि हम आपके साथ नहीं हम देख इस लिए नहीं हम लोगों की दिखाई पड़ती है और सरकार की गलत नीती आपको अकॉट करना चाहिए था लेकिन पीर विधान सवास पड़ेकों को असर नहीं पड़ा तो साप्स अस्पश्ट दों कहेंगे जितने भी नीचिक दलब है कहीं नहीं कहीं चरित्र की भूमिका में है, सरकार के साथ भी साथ काठ है उनकी और विदार्थियों के साथ भी चाते हैं कि बने रहे हैं, इसलिए उनकी दोहरी चरित्र है और ये दुर्भाग की बात है